जी हाँ, बिल्कुल आपका admission एक दिन में भी कंफर्म हो सकता है और ये admission कंफर्म हुआ भी है। इस वीडियो में मैं आपको दिखाऊंगा कि शालिनी इनका admission एक दिन में कंफर्म हुआ, इन्होंने हमसे admission कराया है। ये इन्हीं का डैशबोर्ड है, मैंने ओपन कर दिया है। तो सबसे पहले हमें क्या देखना होगा इस वीडियो में, हम सबसे पहले देखेंगे पेमेंट हिस्ट्री, यानी हमने पेमेंट कब किया था। उसके बाद हम देखेंगे कि जो हमारे पास nios की तरफ से मैसेज आता है, यानी admission जो कंफर्म होने का, वेरीफाई होने का, वो कब आता है, वो उस डेट को देखेंगे। तो इस दो डेट को देखने के बाद पेमेंट हिस्ट्री और वेरीफाई का डेट देखने के बाद आप खुद समझ सकते हैं कि admission जो है कितने दिन में कंफर्म हुआ है और एक दिन में कंफर्म हुआ है। चलिए मैं आपको सबूत दिखाऊंगा। इसमें admission के लिए कहीं भी आपको भटकने की ज़रूरत नहीं है, घर बैठे आप admission ले सकते हैं। बस केवल आपको जानकारी चाहिए। अगर आपके पास केवल अपना आधार कार्ड है, आप कभी स्कूल नहीं गए हैं तो भी आपका admission हो जाएगा। मैं आपको दूंगा nios का जो सेल्फ अटेस्टेड सर्टिफिकेट होता है, जो मैं लेके आया हूँ वहीं से nios Noida head office से, वो मैं आपको दूंगा। इनको भी मैंने दिया था और जिस वजह से इनके पास जो है इनका admission कंफर्म हुआ है तेज़ी से, जल्दी में। चलो अब मैं आपको समझाता हूँ किस तरीके से, चलिए देख लेते हैं एक बार। तो सबसे पहले हम चलते हैं पेमेंट हिस्ट्री के अंदर। तो पेमेंट हिस्ट्री में हम चल रहे हैं, तो हमने पेमेंट हिस्ट्री को हमने ओपन कर लिया। ओपन होने के बाद चलिए जरा हम डेट को देखते हैं। ये पेमेंट जो है इनका हो चुका है 9 तारीख को, यानी 9 अगस्त को ये पेमेंट हुआ था। इन्होंने पेमेंट किया 2420 रुपये, ये पेड हो गया। और देखो एक बात और बताना है आपको, आपने अभी यहाँ देखा कि 2420 रुपये पेमेंट है, लेकिन आप तो ये भी देखते हो कि पेमेंट जो होता है admission के नाम पे 10,000 रुपये, तो कहीं 15,000 रुपये, तो कहीं 20,000 रुपये ऐसे भी ले लिए जाते हैं admission के नाम पे। क्यों? क्योंकि आपको जानकारी नहीं है। जबकि आपने देखा इनका admission जो गवर्नमेंट की जो फ़ीस है, यानी जो nios की अपनी फ़ीस है, उसी फ़ीस में इनका admission हुआ है। केवल आपको Membership को ज्वाइन करना है, 501, 501 आपको पे करना है। आप जानकारी लीजिए और जानकारी के बाद जो है ये admission जो है समझने के बाद आप खुद भी कर सकते हैं। तो इसके लिए आपको कहीं भी भटकने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है। पेमेंट हिस्ट्री की डेट को आपने देख लिया, ये 9 अगस्त का जो है पेमेंट है। अब हम देखेंगे कि हमारा admission कंफर्म कब हुआ है। चलिए मैं आपको वापस ले चलता हूँ। तो अब वापस आ गए हम, देखेंगे अपना जो है ये जो इधर से आता है हमारे पास मैसेज जो आया हुआ है nios की तरफ से नोटिफिकेशन, ज़रा उसको देख लेते हैं। तो ये नोटिफिकेशन हमारे पास आया हुआ है 10 तारीख को, यानी 10 अगस्त को आया है कि admission वेरीफाइड। 9 अगस्त को हमने पेमेंट किया admission के लिए, ठीक, और 10 अगस्त को उसके अगले दिन जो है ये वेरीफाइड हो जाता है। तो इसलिए admission आपको हमेशा किसी एक्सपर्ट की मदद से ही लेना चाहिए, क्योंकि उनको सारी बातें पता है, जिससे आपको बाद में समस्या का सामना ना करना पड़े। बाद में कौन सी प्रॉब्लम होती है, बाद में करेक्शन की प्रॉब्लम आ जाती है आपके नाम में, आपके नाम में, फादर नेम में, मदर नेम में, डेट ऑफ बर्थ में, स्ट्रीम को लेने में, सब्जेक्ट को लेने में, एड्रेस, बहुत सारी बातें हैं। तो इन सभी समस्याओं से बचने का एक सिंपल सा तरीका है कि आपको एक एक्सपर्ट की मदद से ही एडमिशन लेनी है। अगर एप्लीकेशन स्टेटस देखें तो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि एप्लीकेशन स्टेटस में हमारा एडमिशन क्या है, कंफर्म हो चुका है। तो इस तरीके से अब आप समझ सकते हैं कि एडमिशन कंफर्म हो गया। तो आप भी एडमिशन लेना चाह रहे हो, फिर उसके आगे फिर तैयारी कैसे करनी है, ऑनलाइन क्लास के ज़रिए भी आपकी क्लास हो जाएगी। आप घर बैठे अपनी स्टडी करेंगे, कहीं भटकने की ज़रूरत नहीं है, कहीं भी किसी को फालतू पैसे देने की ज़रूरत नहीं है। और जितना हो सके वीडियो को शेयर कीजिए ताकि सभी लोगों को जानकारी पता चलनी चाहिए कि वो मेंबरशिप चैनल्स के साथ जुड़े और घर बैठे जानकारी प्राप्त करें। मैं आपसे मिलता हूं अगले वीडियो में। और कुछ कहना चाह रहे हैं तो आप कमेंट कीजिए, कौन सी क्लास में एडमिशन लेना है आप मुझे ज़रूर बताएं। Thanks for watching. जय श्री राम।